कुल्लू पुलिस का नशे के खिलाफ अभियान लगातार जारी है, जिसके तहत पतलीकूहल पुलिस की टीम ने गश्त के दौरान 45 वर्षीय डोभी निवासी दीवान चंद के कब्जे से एक किलो चार सौ चौरासी ग्राम चरस बरामद की है। पुलिस ने चरस तस्कर को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश करने की प्रक्रिया पूरी की है।
कुल्लू पुलिस का नशे के खिलाफ अभियान लगातार जारी है। वीरवार सुबह कुल्लू पुलिस की टीम पतली कुहल थाना क्षेत्र के भुलंग विहाल में गश्त पर थी। गश्त के दौरान एक व्यक्ति की तलाशी ली गई तो व्यक्ति से तलाशी के दौरान एक किलो चार सौ चौरासी ग्राम चरस बरामद की गई। पुलिस ने व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया है। एसपी कुल्लू गौरव सिंह ने बताया कि गिरफ्तार व्यक्ति को कोर्ट में पेश करने की प्रक्रिया पूरी की जा रही है और पुलिस कोर्ट से रिमांड मिलने के बाद आरोपी से कड़ी पूछताछ करेगी। उन्होंने कहा कि पतली कुहल और भुंतर थाना की टीम ने दो दिनों के भीतर अवैध खनन के चौदह चालान किए हैं, जिनमें खनन माफियाओं से पैंतालीस हजार रुपए जुर्माना वसूला गया है। उन्होंने कहा कि एक टिप्पर और एक ट्रैक्टर को भी जब्त कर लिया गया है। एसपी ने कहा कि अवैध खनन को लेकर पुलिस सभी जगह कड़ी कार्रवाई कर रही है।
आज सुबह पतलीकुल पुलिस थाना की एक टीम भुलंग बिहार पतलीकुल के एरिया में पेट्रोलिंग पर थी और पेट्रोलिंग के दौरान एक व्यक्ति को चेक किया गया, जिससे एक किलो चार सौ चौरासी ग्राम चरस बरामद की गई। आरोपी स्थानीय व्यक्ति है और 45 वर्ष का है और अभी इसमें आरोपी को गिरफ्तार करके इसमें छानबीन जारी है। इसमें एनडीपीएस एक्ट की धारा 20 के अंतर्गत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और आरोपी से भी पूछताछ की जा रही है। जैसे ही पूछताछ में कुछ फैक्ट्स रिवील होंगे वो बता दिए जाएंगे। थाना पतलीकुल और थाना भुंतर की टीम्स ने पिछले दो दिनों में जो माइनिंग एरियाज़ हैं वहाँ का रेड की है और उसमें 14 चालान माइनिंग व्हीकल्स के किए हैं, जिसमें फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ उन्होंने फ़ाइन इम्पोज किया है और दो ट्रैक्टर्स और टिप्पर्स को भी इम्पाउंड कर लिया गया है।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।